आज के इस वीडियो में बात करेंगे वेट कफ में कौन सा सिरप यूज़ करते हैं, जिसे प्रोडक्टिव कफ भी बोलते हैं या गीली खांसी बोलते हैं। इसमें कौन कौन से सिरप यूज़ होते हैं और कौन कौन से ब्रांड से आते हैं और उसमें कौन सा कंपोजिशन मिला हुआ है, इसके बारे में पूरी डिटेल में जानकारी लेंगे। वेट कफ के लिए जो कंपोजिशन यूज़ होता है, जैसे कि लिवोसाल्बुटामोल वन एम जी रहेगा, एमरोक्सोल थर्टी एम जी और guaifenesin fifty M G per five M L of liquid रहेगा। और ये सब सिरप में जो भी वेट कफ के लिए आते हैं कंपोजिशन यही रहेगा, भले वो अलग अलग फ्लेवर से रहेगा और अलग अलग ब्रांड से रहेगा। तो अब इसके यूज़ देखते हैं कि लिवोसाल्बुटामोल, एमरोक्सोल और guaphensin का कहाँ कहाँ पे यूज़ करते हैं। सबसे पहले लिवोसाल्बुटामोल के बारे में बात करते हैं। लिवोसाल्बुटामोल, कोई कंपनी लिवोसाल्बुटामोल लाती है, कोई कंपनी terbutaline terbutaline के साथ आती है। ये दोनों ब्रोंकोडायलेटर है। इसका काम क्या रहता है, जो भी ब्रोंकियल मसल है उसको ये स्मूथ करता है ताकि सांस लेने में कोई दिक्कत ना हो, और उसे वाइट करता है ताकि जो भी कफ अंदर जमा हुआ है वो आसानी से बाहर आ सके। दूसरा जो ड्रग यूज़ होता है वेट कफ के लिए वो है एमरोक्सोल। कोई कंपनी एमरोक्सोल के साथ आती है, कोई कंपनी bromhexin के साथ आती है। दोनों एक म्यूकोकाइनेटिक है। म्यूकोकाइनेटिक का काम ये होता है कि जो भी म्यूकस है उसको वो ज़्यादा थिकनेस जो हो जाता है उसको, उसके थिकनेस को कम करता है, और स्टिकनेस जो रहता है यानी चिपचिपा से ज़्यादा रहता है उसको ये म्यूकोकाइनेटिक उसको कम करता है, तो वो आसानी से कब बाहर आ जाए इसके लिए ये म्यूकोकाइनेटिक देते हैं साथ में। इसमें लास्ट में जो मिला होता है वो है guaphensin. Guaphensin बलगम जो होता है उसको पतला करता है और फेफड़े से, लंग से उसको बाहर निकालने में मदद करता है। तो इस तरह से ये तीनों ड्रग मिलके काम करता है। पहला है लिवोसाल्बुटामोल, दूसरा है एमरोक्सोल और तीसरा है guaphensin. इसमें कोई कंपनी लिवोसाल्बुटामोल की जगह पे terbutaline यूज़ करते हैं, लेकिन काम सेम ही उसका भी, और एमरोक्सोल की जगह पे bromhexin यूज़ करते हैं। दोनों का काम सेम है, वो डिपेंड करता है कंपनी टू कंपनी वेरी करता है, आप कौन सा cough syrup ले रहे हो उसके ऊपर वो डिपेंड करता है। अब इसके पॉपुलर ब्रांड कौन कौन से उसके बारे में देख लेते हैं। तो सबसे पॉपुलर ब्रांड है ascoril L S Sun Pharma का आता है। दूसरा जो है ग्रिलिंक्टस एल एस आता है, जो कि फ्रेंको इंडिया लिमिटेड लिमिटेड का आता है। ये भी बहुत ही इफेक्टिव है और आपको कोई भी मेडिकल स्टोर में अवेलेबल रहेगा ये। तीसरा जो है ब्रोजेडेक्स है। ब्रोजेडेक्स उखाड़ बनाती थी पहले, लेकिन इसको अभी डॉक्टर रेड्डी ने ख़रीद लिया है, तो अब इनके वहाँ पे मार्केटेड बाय डॉक्टर रेड्डी के नाम से आएगा। इसके अलावा brozeet ls है एलेम्बिक का, और मैकबेरी जूनियर है मैक्लोइड्स का, और ब्लू क्रॉस का tusq ls है। तो ये सब कुछ पॉपुलर ब्रांड है। अगर जो आपके एरिया में ये सब ब्रांड अवेलेबल नहीं है तो आप केमिस्ट वाले को जो ड्रग फॉर ड्रग नेम है, जैसे कि लिवोसाल्बुटामोल, एम्ब्रोक्सोल और guaphensin, ये बोल के आप सिरप ले सकते हैं। अब इसका डोज देख लेते हैं, इसका डोज नॉर्मली क्या होता है। तो पहला है जो जो दो साल से ऊपर वाले के बच्चे के लिए है, अगर जो जो दो साल से ऊपर है, दो साल से लेकर छः साल के बीच में है, तो one point two five M L दिन में तीन टाइम ये पिला सकते हैं बच्चे को। अब दूसरा है छः से बारह साल के बच्चे के लिए two point five M L दिन में तीन टाइम पिला सकते हैं। और इसके अलावा अडल्ट के लिए दिन में पाँच एम एल पिला सकते हैं। इसके अलावा डोज के रिगार्डिंग आप अपने केमिस्ट वाले से या जो भी फार्मासिस्ट है या जो डॉक्टर है उनसे कंसल्ट कर सकते हैं आपको कैसे लेना है और किस किस कंडीशन में ये सब ये सिरप लेना है।